अभी यहाँ पर बात की जा रही है finance commission के बारे में, ठीक है। फिफ्टीन finance commission ने क्या किया, ये 41 कर दिया। फोर्टीन finance commission ने इसको बढ़ाकर 32 किया था। तो इतना बड़ा जंप अगर आता है तो 16th finance commission जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। कि तमिलनाडु और केरला, इसी के साथ में कर्नाटका, इसी के साथ में महाराष्ट्र, ये सारे जो साउथ के राज्य हैं ये इस बात को लेकर बड़े टेंस रहते हैं। कई बार नेचुरल डिजास्टर हो जाते हैं। अभी केरला में लैंडस्लाइड हो गया, तमिलनाडु में लैंडस्लाइड हो गया, गुजरात में इतने बारिश हो गई कि बाढ़ आ गई भाई साहब। ये सारी चीजें आप लोगों ने देखी, कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं बता रहा हूँ, रिसेंट की बात बता रहा हूँ। तो ये अलग से प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिली। अभी यहाँ पर बात की जा रही है finance commission के बारे में। finance commission हमारे देश के अंदर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉडी है और इसको लेकर बार बार ये बात की जा रही है कि अभी फिलहाल जो राज्य के साथ में जो शेयर किया जाता है बेसिकली रेवेन्यू का सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, वो आज की डेट में 41% है, ठीक है। आप लोगों को पता है ना कि आप लोगों को बताइए कौन से finance commission ने 32% से बढ़ाकर इसको 42% किया था। अभी फिलहाल के टाइम पर 42% किया गया। फिफ्टीन finance commission ने ये 42% को घटाकर 41% कर दिया। 41% अभी चल रहा है। इसको बात की जा रही है कि 16th finance commission जो अरविंद पनगरिया जी की अध्यक्षता में है वो यहाँ पर इसको 50% कर दे बढ़ाकर, ताकि यहाँ पर स्टेट के पास में अच्छा खासा फंड जो है उसके हाथ में आ जाए। तो finance commission को रिकमेंडेशन दी जा रही है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा कि 41 से बढ़ाकर 50% इसको कर दो, और कई सारी स्टेट गवर्नमेंट जो है वो इसके लिए बेसिकली कई बार यहाँ पर गुहार लगा चुकी है, ठीक है। फिफ्टीन finance commission ने क्या किया, ये 41 कर दिया। फोर्टीन finance commission ने इसको बढ़ाकर 32 किया था। तो इतना बड़ा जंप अगर आता है तो 16th finance commission जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर बात की जा रही है। तो फाइनेंस जो मिनिस्टर है वो फाइव स्टेट अपोजिशन वाले यहाँ पर वो कह रहे हैं कि डिविजनल जो पूल है उसको बढ़ाना चाहिए क्योंकि उनको पैसा नहीं मिल पाता है प्रॉपर। और साथ ही साथ में कह रहे हैं कि कैपिंग कर दो, यानी कि रोक दो सेस और सरचार्ज। क्यों? क्योंकि सेंटर कलेक्ट करता है, अपने हिसाब से यूज करता है, हमारे साथ में शेयर नहीं करता है। तो कर्नाटका के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने तो बोला कि स्टेट को ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए यहाँ पर, ताकि टैक्स को कलेक्ट करने के लिए यहाँ पर, क्योंकि जीएसटी फ्रेमवर्क के तहत में सेंट्रलाइज सिस्टम हो गया है यहाँ पर टैक्स का, और हमारे हाथ में से सारी ऑटोनॉमी जो है वो छीन ली गई है। स्टेट जो है वो बेटर तरीके से इकोनॉमिकली परफॉर्म करेगा, क्योंकि आज की डेट में उनको पेनलाइज किया जा रहा है अगर वो अपना पैसा कमा रहे। मतलब जैसे आप लोगों को याद होगा, मैंने कई बार डिस्कस किया था कि तमिलनाडु और केरला, इसी के साथ में कर्नाटका, इसी के साथ में महाराष्ट्र, ये सारे जो साउथ के राज्य हैं ये इस बात को लेकर बड़े टेंस रहते हैं कि यार सबसे ज्यादा हमारे यहाँ पर इंडस्ट्रीज हैं, सबसे ज्यादा हम लोग यहाँ से जीएसटी को इकट्ठा करते हैं, सबसे ज्यादा टैक्स सरकार को हम लोग पे करते हैं। पर लेकिन दिक्कत क्या होती है, पैसा जाता है सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश के पास में क्योंकि सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, बिहार वेस्ट बंगाल के पास में, जबकि वहां से टैक्स जो है वो इतना इकट्ठा नहीं हो पाता है और शेयरिंग अच्छी खासी मिल जाती है। तो यानी कि पॉपुलेशन के बेस पर आप लोग जो टैक्स की शेयरिंग कर रहे हो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती है हमारे लिए। ये आप लोगों को न करो, इसको छोड़ दो।
क्योंकि हमारा फायदा क्या रह गया। तो पॉपुलेशन का जो बेस है इसको भी कम करने की मांग चल रही है कि हाँ ठीक है आप लोगों को पॉपुलेशन के बेस पे देना ही है, तो इसको आप लोग यहाँ पर बंद करो। एलोकेशन जो है, जो रीजनल जो खासकर ये काम कर रहे हैं आज की डेट में, आप लोगों को मैं बता दूं, खासकर जैसे देखो एलोकेशन इशू निकल कर आ रहा है रीजनल डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि उनको पैसा मिल नहीं रहा है। तो बेंगलोर के अंदर में रेल प्रोजेक्ट, केरला के अंदर में पोर्ट प्रोजेक्ट, चेन्नई के अंदर में मेट्रो प्रोजेक्ट, तो कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिसमें कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु जो है वो कह रहे हैं कि सेंटर जो है वो प्रॉपर एलोकेशन दे नहीं पा रहा है, जिसकी वजह से जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के जो प्रोजेक्ट है हमारे एरिया के अंदर में वो यहाँ पर कंप्लीट नहीं हो पा रहे, वो पेंडिंग पड़े हुए हैं लंबे समय से। तो इमरजेंसी फंड की रिक्वायरमेंट है। कई बार नेचुरल डिजास्टर हो जाते हैं, अभी केरला में लैंडस्लाइड हो गया, तमिलनाडु में लैंडस्लाइड हो गया, गुजरात में इतने बारिश हो गई कि बाढ़ आ गई भाई साहब। ये सारी चीजें आप लोगों ने देखी, कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं बता रहा हूँ, रिसेंट की बात बता रहा हूँ। तो ये अलग से प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिली, तो इसी को लेकर बार बार बात की जा रही है कि भाई इसको कैसे डील करोगे आप लोग ये बताइए। चैलेंज क्या है? High Performing States जो शानदार अपना टैक्स कलेक्शन कर रहे हैं, गुजरात, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ये इंडिया के टैक्स रिवेन्यू के अंदर में सबसे शानदार कंट्रीब्यूशन देते हैं, ठीक है। पर लेकिन बाद में क्या है, ये कह रहे हैं कि हम शानदार तो दे रहे हैं, पर लेकिन हमको तो पिनलाइज किया जा रहा है, क्योंकि हम टैक्स में तो प्रॉपर परफॉर्मेंस है हमारी, पर जब रिटर्न की बात आती है तो हमको कुछ मिल नहीं पाता है, ठीक है। यानी कि घर में चार लड़के हैं कमाने वाले, एक कमा रहा है एक लाख रुपए महीना, एक कमा रहा है बीस हजार रुपए एक महीना, एक कमा रहा है यहाँ पर कोई दस हजार रुपए महीना, एक कमा रहा है पांच हजार रुपए महीना। पापा ने बोला सारे पैसे मुझे दे दो लाकर, और फिर सबको इक्वल इक्वल शेयर कर दिया, बल्कि जो सबसे कमजोर था उसको थोड़ा ज्यादा दे दिया। तो यहाँ पर जो ज्यादा कमाने वाला है वो कहेगा यार मेरा क्या फायदा है, मैं भी इसके जैसे ही बन जाता हूँ अगर कुछ न करने में फायदा मिल रहा है। तो इसकी वजह से यहाँ पर दिक्कतें देखने को मिलती है। तो इसलिए बोला गया कि आज के डेट में इंडस्ट्रियल क्लाइमेट या सोशल डेवलपमेंट के जो भी प्रोजेक्ट हम लोग चलाते हैं, तो ये जो पैसा तुम दे रहे हो ना, ये 41%, इसमें हमारा पेट नहीं भरता है, इसको बढ़ाकर 50% कर दो ताकि हम अपने हिसाब से अपने प्रोजेक्ट चला सकें। क्योंकि जब सेंट्रल गवर्नमेंट कोई प्रोजेक्ट चलाती है तो अपने हिसाब से चलाती है, अपने हिसाब से चलाते हैं तो उसमें हमारी पूर्ति नहीं हो पाती है, कई बार सारी स्टेट में एक ही सिस्टम फिट कर देते हैं, तो ये गलत तरीका है, ऐसे आप लोगों को नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ में फिफ्टीन finance commission ने 45% वेटेज दिया स्टेट का जो जीडीपी है, बेसिकली स्टेट का जो ग्रोस जो प्रोडक्ट है उसको लेकर, ये इसको लेकर भी बात करें कि इसकी वजह से हमको कोई फायदा ज्यादा होता नहीं है, हमको पैसा मिलना चाहिए। तो टैक्स डिवोल्यूशन के मामले में ये इसीलिए कह रहे हैं कि भाई स्टेट की जो यहाँ पर 16th finance commission की रिकमेंडेशन है वो कब तक आने वाली है, ये ध्यान रखिए आप लोग। ये बोला जा रहा है कि अक्टूबर 25, ठीक है, 2025 में अक्टूबर तक आप लोगों को यहाँ पर ये बेसिकली इसकी रिकमेंडेशन आएगी। अभी हम लोग कहां पर बैठे हुए हैं, अभी पूरा एक साल है, हम लोग बैठे हुए हैं सितंबर 2024 के अंदर में। तो यहाँ पर सितंबर 2024 से लेकर अक्टूबर यानी कि पूरा सितंबर से अगला महीना अक्टूबर है, तो पूरे आप लोगों के पास में थर्टीन मंथ है। तो थर्टीन मंथ में पूरा एनालिसिस किया जाए भाई साहब कि किस तरीके से आप लोग यहाँ पर एक तो टैक्स का जो डिवोल्यूशन है उसको सिस्टमेटिक वे में सुधारोगे, दूसरा यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि फेडरलिज्म का जो पार्टिसिपेशन है उसको स्ट्रॉन्ग बनाओ, पार्टिसिपेटरी मॉडल लेकर आओ। यानी कि आप लोगों ने अपने आप finance commission बनाया, अपने आप इंप्लीमेंट कर दिया, हमको कोई बेनिफिट ही नहीं देखने को मिल रहा है, तो फिर हमारा फायदा क्या है यहाँ पर? यानी कि हम लोग को मीटिंग में तो बुला लिया भाई, कोई कुछ बोल हमको राय नहीं ढंग से, कुछ हमारी सुन ही नहीं रहा है। जब डिजास्टर आते हैं केरला के अंदर में, तमिलनाडु के अंदर में, हम पैसे मांगते मांगते फिर परेशान रहते हैं, हमको मिल नहीं पाते हैं। गुजरात के अंदर में अगर थोड़ी सी कुछ भाई साहब बाढ़ भी आ जाए हल्की फुल्की सी, भाई गुजरात में तुम भर भर कर पैसा देते हो। तो ये साउथ इंडिया के राज्य इसलिए भी यहाँ पर रिलेटेड होते हैं, यानी कि जहां पर सेम सरकार है सेंटर और स्टेट की, वहां पर उन राज्यों की तो बल्ले बल्ले भाई भरकर पैसा मिल रहा है उनको, पर जहां पर दूसरी सरकार है वहां पर डिजास्टर दुनिया भर के हो जाते हैं, पर प्रॉपर रिवेन्यू शेयरिंग यहाँ पर नहीं हो पाती है। यही सेम कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी उन यूनियन टेरिटरी की जिन यूनियन टेरिटरी में यहाँ पर अलग सरकार है और केंद्र की अलग सरकार है। तो इसलिए कह रहे हैं कि यार तुम जो कर रहे हो ना यार, ये अच्छा नहीं कर रहे हो, तो मन्नू शर्मा ये चीजें सुधारो यहाँ पर, ठीक है। तो देखते हैं सुधरती है कि नहीं सुधरती है। बाकी मैंने बता रखी कि finance commission जो है ये संविधान के अंदर में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, आर्टिकल 280 के अंदर में। कौन से पार्ट में आती है? पार्ट फाइव में आती है, ये आप लोगों को याद रखना है। और पहले जब यहाँ पर ये बेसिकली प्लानिंग कमीशन हुआ करता था तो finance commission और प्लानिंग कमीशन सास बहू की तरह लड़ा करते थे, पर आज की डेट में ये प्रॉब्लम सोल्व हो गई यहाँ पर और पॉजिटिव रिएक्शन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये चीजें आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हो इसके बारे में। डायरेक्ट क्वेश्चन बने तो आप लोग याद रखिएगा, कभी भी कंफ्यूजन आप लोगों को इसको लेकर नहीं होना चाहिए। अभी fifteen finance commission at least first finance commission के चेयरपर्सन कौन थे, एक तो याद रखिएगा। सेकंड finance commission के चेयरपर्सन कौन थे, याद रखिएगा। बाकी फोर्टीन के कौन थे, फिफ्टीन के कौन थे और सिक्सटीन के कौन थे, ये छह लोगों के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है, जो कि पास्ट में क्वेश्चन भी ऑलरेडी बन चुके हैं, ठीक है। फिफ्टींथ का और फोर्टीन का इसलिए याद रखिएगा क्योंकि इनकी वजह से काफी बड़े चेंजेस निकल कर आए। सिक्सटींथ वाला लेटेस्ट है, इसको आप लोग को याद रखना ही रखना है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि ये सारी बेसिक चीजें आप लोगों के माइंड में क्लियर हो गई होंगी। अब इसको लेकर कोई डाउट है तो बताइए, नहीं तो भाई डाउट को यहीं पर छोड़कर जाइए, ठीक है।